Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत की namami gange पहल के बारे में, जिसे अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त हुई है। भारत के namami gange पहल को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन द्वारा चलाए गए एक ग्लोबल मूवमेंट के तहत टॉप 10 वर्ल्ड रेस्टोरेशन फ्लैगशिप में स्थान दिया गया है। वर्ल्ड रेस्टोरेशन फ्लैगशिप को United Nation Decade on Ecosystem Restoration के बैनर के तहत जारी किया गया है। namami gange परियोजना गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने और इसे पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से चलाई गई थी, जिसे आज यूनाइटेड नेशन द्वारा भी सराहा जा रहा है। वर्ल्ड के टॉप 10 रेस्टोरेशन फ्लैगशिप के बारे में अगर बात करें जिन्हें ये मिला है, तो उसमें Trination Atlantic Forest Pact, Abu Dhabi Marine Restoration, Great Green Wall for Restoration and Peace, Ganga River Rejuvenation, Multi Country Mountain Initiative, Small Island Developing State Restoration Drive, Antalya Dala Conservation Initiative, Central American Dry Corridor, Building with Nature in Indonesia और शानशुई इनिशिएटिव इन चाइना, ये टॉप 10 वर्ल्ड रेजोल्यूशन है जिन्हें ये फ्लैगशिप दिया गया है। अब हम बात करेंगे हाइलाइट्स के बारे में। World restoration flagship global level पर उन परियोजनाओं को मान्यता देता है जो प्राकृतिक दुनिया को रिस्टोर करने में अहम भूमिका निभाती हैं। United Nation Decade on Ecosystem Restoration 2030 तक जारी रहेगा, जो सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की समय सीमा भी है। इसके अलावा इस वर्ल्ड रेस्टोरेशन फ्लैगशिप का समन्वय the Pact for the Restoration of the Atlantic Forest और Tri Nation Network for the Restoration of the Atlantic Forest द्वारा किया जाता है। namami gange पहल को दुनिया भर के 70 देशों में से ऐसी 150 से ज्यादा पहलों में से चुना गया है, इसलिए ये और भी अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। अब हम बात करेंगे namami gange परियोजना के बारे में। namami gange परियोजना की शुरुआत वर्ष 2014 में केंद्र सरकार द्वारा की गई थी। इस पहल की शुरुआत गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने और इसे पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से की गई थी। इस परियोजना को 20,000 करोड़ रुपए के बजट के साथ एक प्रमुख कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था।
इस परियोजना के तहत उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, पश्चिम बंगाल और राजस्थान सीवेज प्रबंधन परियोजनाएं संचालित की जा रही हैं। इसके अतिरिक्त अठानवे सीवेज परियोजनाएं हैं जो कंप्लीट की जा चुकी है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.